नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि grocapix m solution का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, grocapix m solution को कैसे लगाना चाहिए और grocapix m solution की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि grocapix m solution को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि कितने दिन बाद grocapix m solution का असर दिखना शुरू होता है। ग्रोकापिक्स एम एक ब्रांड नेम है। grocapix m solution के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मिनोक्सिडिल होता है। grocapix m solution 5% की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। grocapix m solution का उपयोग बालों की झड़ने की समस्या को ठीक करने के लिए और बालों की रीग्रोथ को बढ़ावा देने के लिए grocapix m solution का उपयोग किया जाता है। grocapix m solution बालों की झड़ने की समस्या को कम करता है और नए बालों को उगाने में मदद करता है। grocapix m solution सिर की त्वचा में ब्लड वेसल्स को चौड़ा करता है, जिसकी वजह से हेयर फॉलिकल्स में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ जाता है। हेयर फॉलिकल्स में ब्लड का सर्कुलेशन बढ़ने की वजह से बालों को ज्यादा ऑक्सीजन व न्यूट्रिशंस मिलने लग जाते हैं, जिसकी वजह से नए बालों की ग्रोथ भी बढ़ जाती है। बालों को स्वस्थ व मजबूत बनाए रखने के लिए शरीर में विटामिन्स बहुत ही जरूरी होते हैं। शरीर में विटामिन्स की कमी होने पर भी बाल पतले होकर झड़ना शुरू हो जाते हैं, इसलिए डॉक्टर आपको grocapix m solution को लगाने के साथ साथ मल्टीविटामिन टैबलेट भी लेने की सलाह दे सकते हैं ताकि आपको बेहतर परिणाम मिल सके। अब हम डिस्कस करेंगे कि grocapix m solution को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। grocapix m solution को दिन में 2 बार और सुबह व शाम को लगाना रिकमेंडेड होता है। महिलाओं के लिए केवल मिनोक्सिडिल 2% सॉल्यूशन का उपयोग करना रिकमेंडेड होता है और पुरुषों के लिए ग्रोकापिक्स एम 5% या grocapix m 10% सॉल्यूशन का उपयोग करना रिकमेंडेड होता है। grocapix m solution को लगाने से पहले आपको अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। ड्रॉपर या स्प्रे की मदद से 1 मिलीलीटर grocapix m solution को प्रभावित एरिया पर लगाना चाहिए। grocapix m solution को प्रभावित एरिया पर एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैलाकर लगाना चाहिए और grocapix m solution को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। बेहतर परिणाम पाने के लिए grocapix m solution को केवल सिर की त्वचा पर ही लगाना चाहिए। grocapix m solution को बालों में नहीं लगाना चाहिए। एक बार में 1 मिलीलीटर grocapix m solution को ही लगाना रिकमेंडेड होता है।
और एक दिन में दो मिलीलीटर से ज्यादा grocapix m solution को नहीं लगाना चाहिए। शाम को grocapix m solution को लगाने के बाद आपको तुरंत नहीं सोना चाहिए। grocapix m solution को सोने से कम से कम एक घंटे पहले लगाना चाहिए। grocapix m solution को लगाने के बाद भी आपको अपने हाथों को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए। grocapix m solution को सही तरीके से और नियमित रूप से लगाने के दो महीने बाद grocapix m solution का असर दिखना शुरू हो जाता है, लेकिन कुछ व्यक्तियों में grocapix m solution का असर दिखने में चार महीने तक का भी समय लग सकता है। बेहतर परिणाम पाने के लिए आपको grocapix m solution को लगातार एक साल तक लगाना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि grocapix m solution की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में grocapix m solution की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को grocapix m solution को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज जलन, खुजली, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना होती है तो ये लक्षण grocapix m solution की वजह से एलर्जी होने पर हो सकते हैं। यदि किसी व्यक्ति को grocapix m solution को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षण होता है तो तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि grocapix m solution को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति के बाल किसी ड्रग treatment की वजह से उड़ गए हैं, जैसे कैंसर के इलाज में उपयोग की जाने वाली दवाओं की वजह से बाल झड़ सकते हैं और सिर में गंजापन भी हो सकता है। इसलिए यदि किसी व्यक्ति के बाल किसी दवा की वजह से झड़ गए हैं तो ऐसी स्थिति में grocapix m solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि ऐसी स्थिति में grocapix m solution प्रभावी नहीं होता है। grocapix m solution को नहाने के तुरंत बाद नहीं लगाना चाहिए। grocapix m solution को लगाने से पहले आपके सिर की त्वचा बिल्कुल सूखी होनी चाहिए और नहाने के कम से कम एक घंटे बाद ही grocapix m solution को लगाना चाहिए। 18 वर्ष से कम उम्र के व्यक्तियों के लिए grocapix m solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। सिर को शेव करवाने के बाद यानी पूरी तरह गंजा होने के बाद grocapix m solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है। grocapix m solution को आंखों के आसपास नहीं लगाना चाहिए। अगर गलती से grocapix m solution आपकी आंखों में चला गया है तो आपको तुरंत ही पानी की मदद से आंखों को धो लेना चाहिए। अगर आपके बालों को उड़े हुए काफी साल यानी दो तीन साल से अधिक समय हो चुका है या अगर आपके सिर के बाल पूरी तरह से उड़ चुके हैं और आप बिल्कुल गंजे हो चुके हैं, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए grocapix m solution को लगाना रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि ऐसे व्यक्तियों में grocapix m solution से अच्छे परिणाम मिलने की संभावना बहुत ही कम होती है। अगर grocapix m solution को छह महीने लगातार लगाने के बाद भी बालों की ग्रोथ में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं होता है, तो ऐसे व्यक्तियों को grocapix m solution को नहीं लगाना चाहिए। grocapix m solution को किसी दूसरे हेयर ऑयल में मिलाकर नहीं लगाना चाहिए। सिर की त्वचा पर कोई घाव होने पर या सिर की त्वचा में कोई इन्फेक्शन होने पर grocapix m solution को नहीं लगाना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए grocapix m solution का उपयोग करना सुरक्षित नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को grocapix m solution को नहीं लगाना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका grocapix m solution से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।